हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं और साथ ही गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। देखो, ये जीवन है, ये बहुत मुश्किल से प्राप्त होता है। इस जीवन में रहते रहते जितने शुभ काम हो जाएं, जितने अच्छे काम हो जाएं, उतने ही हमारे जीवन के लिए ज़रूरी होते हैं। आज हम एक बहुत ख़ास बात आपसे करने वाले हैं कि व्यक्ति की Face Value बहुत मायने रखती है। कई बार Face Value जो है वो बिल्कुल गिर जाती है और व्यक्ति बड़ा परेशान हो जाता है कि मार्केट में मुझसे कोई अच्छे से बात नहीं करता, घर में कोई मुझसे अच्छे से बात नहीं करता, मेरी शायद वैल्यू नहीं लोग समझते, है ना। तो आपके Face Value जो है ये बहुत कीमती होती है और इस कीमती, कीमती वैल्यू के लिए हमें कुछ विशेष उपाय भी कर लेने चाहिए। और Face Value कमज़ोर क्यों होती है, उसका कारण क्या है, वो भी आज के इस विशेषांक में मैं आपको बताऊंगा। तो आइए पहले आज का पंचांग पढ़ लेते हैं। 26 जनवरी सन 2021, दिन मंगलवार, पौष मास, शुक्ल पक्ष, संवत 2077, तिथि आज त्रयोदशी है, नक्षत्र आर्द्रा, राहु काल 3 से 4:30, दिशा शूल उत्तर दिशा। जन्म पत्रिका के अंदर एक होता है लगन। क्या होता है? लगन। अब लगन जो होता है, जन्म पत्रिका का पहला कॉलम जो होता है वो लगन कहलाता है, यानी कि फर्स्ट हाउस, प्रथम भाव। अगर किसी भी जातक की जन्म पत्रिका का लगन कमजोर है, उसकी Face Value कमजोर होगी ही होगी। जैसे एक भवन की यदि नींव कमजोर है तो वो भवन कमजोर होगा। आप उसके ऊपर काफ़ी इमारतें खड़ी ज़रूर कर लेंगे, लेकिन कुछ समय के लिए, और बाद में वो गिर भी सकती है। तो जितनी भवन की, किसी हाउस की नीचे से नींव मजबूत होगी ना, उतना ही वो भवन ऊपर टिकाऊ होगा। तो ऐसे ही आपके चेहरे की वैल्यू जितनी शानदार होगी, ये मान के चलिएगा, उतनी ही आपकी वैल्यू बढ़ती चली जाएगी। आपके लगन में यदि विपरीत ग्रह बैठ जाएं, आपका लगन जिस राशि का हो वो राशि का मूल्य उस कुंडली में कमज़ोर हो, उस ग्रह के स्वामी की डिग्री कमज़ोर हो, तो आपकी वैल्यू कमज़ोर रहेगी रहेगी। और एक एक एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको। आप इस कुंडली से देखिए, इस कुंडली में राहु बैठे हैं लगन में, और राहु के साथ हमने क्या बिठा दिए, मंगल बिठा दिए। या अकेले राहु भी यहाँ हो और विपरीत राशि के हों, तो आप मान के चलें ऐसे व्यक्ति के चेहरे के ऊपर उदासीनता रहेगी, ऐसे व्यक्ति के चेहरे के ऊपर हंसी प्रफुल्लित नहीं हो पाएगी, ऐसा व्यक्ति गमगीन सा रहता, ऐसे व्यक्ति की Face Value भी कमज़ोर रहती है, है ना। और कई बार इस प्रकार की जो कुंडली होगी, ऐसे व्यक्ति में चिड़चिड़ापन भी हो जाता है या लोगों को ऐसा नज़र आता है। तो ये तो मैंने एक उदाहरण सा दिया है आपको। कहने का भाव, आपके लगन के बहुत सारे तरीके हैं देखने के। अगर आपका लगन मजबूत है ना, आप मान के चलें आपकी पॉकेट में कुछ ना हो, लेकिन आपके फेस पे रुबाब रहेगा। मजबूत ग्रह लगन में होंगे तो चेहरे के ऊपर एक अनोखा तेज, एक अनोखा अनोखा रोब रहता है। ऐसे आपके हाथ की रेखाएं, अगर जिन जिन साधकों के पास जन्म पत्रिका नहीं है और यदि उनके हाथ में सूर्य रेखा कमज़ोर है, सूर्य रेखा अच्छी नहीं है और सूर्य रेखा के साथ साथ हार्ट लाइन अच्छी नहीं है, तो भी मैंने देखा है कि Face Value गिरती चली जाती है। खैर, अब ये तो उदाहरण थे, अब आपको इंतज़ार है कि उपाय क्या करें। सबसे पहला उपाय, अपनी कुंडली किसी को दिखाएं, अपने लगन को दिखाएं, लगन के हिसाब से कुछ ना कुछ अलग से स्पेशल उपाय किया करें। दूसरी बात, अपने हाथ की रेखाएं को दिखाएं, सूर्य रेखा क्या कहती है, हृदय रेखा क्या कहती है, उसके लिए कुछ विशेष उपाय किया करें, है ना। अब आगे बढ़ते हैं। एक मंत्र मैंने बहुत बार बताया है, ये मंत्र यदि आप प्रतिदिन कम से कम अपनी पूजा में शामिल कर लें इस मंत्र को, आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। सूर्य मंत्र है ये मंत्र, आप नोट करें और बहुत हमारे साधक इसे करते भी हैं। मंत्र है ओम ह्रीं हम सह। दोबारा सुने, ओम ह्रीं हम सह। ये मंत्र है सूर्य का। सुबह सुबह निकलते हुए सूर्य के सामने बैठ जाएं और पाँच दस मिनट या तीन माला या एक माला, हल्दी की माला हो या रुद्राक्ष की माला हो, इस मंत्र को जपें। सूर्य देवता का ध्यान करके चेहरे के ऊपर एक अनोखी आभा आ जाती है, बहुत अच्छा लाभ मिलता है। और दिन में सूर्य भगवान को प्रणाम करें और एक दो बार हथेलियों को रगड़ें और इसी मंत्र को पढ़ें, ओम ह्रीं हमसे, और चेहरे पर मल्या करें।
अनोखा प्रभाव आएगा। अष्ट धातु का कोई छल्ला बनवाएं और अष्ट धातु का छल्ला रवि पुष्य नक्षत्र में अनामिका उंगली में धारण करें, इससे भी बहुत अच्छा लाभ मिलता है। अष्ट धातु, प्योर अष्ट धातु होनी चाहिए, या फिर त्रिधातु ले लो, सोना चांदी तांबा। सोना हल्का डलवा लें, बहुत ऐसा अपनी पॉकेट के हिसाब से, लेकिन अष्ट धातु लेंगे तो और भी अच्छा लाभ मिलेगा। या पूर्ण रूप से प्राण प्रतिष्ठित करा करके गले में सूर्य के अनेकों प्रकार के यंत्र बनते हैं, उसमें नवग्रह भी ले सकते हैं या और भी अच्छे अच्छे सूर्य के यंत्र बनते हैं, वो गले में भी धारण किया जा सकता है। या रवि पुष्य नक्षत्र में बेल की जड़, हमने एक स्वतंत्र वीडियो बनाया है हमारा, देख लीजिएगा। रवि पुष्य नक्षत्र में बेल की जड़ भी धारण करने से चेहरे के ऊपर प्रभाव आता है, फेस की वैल्यू बढ़ती है। और एक मंत्र भी हमने बहुत बार बताया है, वो आप दुर्गा सप्तशती से ले सकते हैं। ओम ज्ञानी नाम अपि चेतांसी देवी भगवती हिसा बलाद आकृष्य मोहाय महामाया पृच्छति। दुर्गा सप्तशती में सप्तश्लोकी दुर्गा का ये पहला मंत्र है, वहाँ से आप इसे ले सकते हैं। ये मंत्र भी बहुत ज़्यादा सम्मोहन शक्ति को बखेरता, आदमी की वैल्यू को बढ़ाता, चेहरे की वैल्यू को बढ़ाता। लेकिन चेहरे के ऊपर अपूर्व जो निखार है वो सूर्य की साधनाओं से आता है। तो आज मैंने साधकों जो आपको ये कुछ बातें बताई हैं, इनको आप जीवन में करके देखें, आपको लाभ मिलेगा। कई बार हम हैरानी में पड़ जाते हैं, भाई क्या कारण है, हम तो बहुत सच्चे हैं, हम तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हमें कोई मानने को तैयार नहीं। आखिरकार हम में ऐसा क्या है, ये व्यक्ति तेज है, चालाक है, सब इसको मानते हैं, हमें नहीं मानते। कई बार इस प्रकार की चीज़ें मनों में आ जाती हैं। तो आप मन न महसूसें, कुछ ना कुछ उपाय आप करके देखें, आपको लाभ मिलेगा। और सूर्य को निरंतर जल देते रहना चाहिए। आदित्य हृदय स्तोत्र का रोज नहीं तो रविवार के रविवार पाठ करने से भी आपका लगन मजबूत होता है। आप करके देखिए, रणांगन में बहुत सारी चीज़ों में आपको मजबूती मिलेगी। कुंडली के बहुत सारे ऐसे तो ग्रह हैं जो हम पढ़ भी नहीं पाते हैं, है ना, हर व्यक्ति कुंडली थोड़ी पढ़ पाता है, लेकिन उसके द्वारा की गई उसकी दैनिक साधना, उसकी नित्य साधना भी उसके ग्रहों को बल देती है और उसके केंद्रों को बल देती है, उसके लगन को बल देती है। आपके द्वारा की गई गुरु की साधना, आपके द्वारा की गई गुरु मंत्र की साधना भी आपके लगन को बल देती है। है ना, बहुत सारे उपाय। तो इसमें से जो भी आपको सही लगे दिल से करें, अच्छे से करें, आपको बहुत अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। आइए साधकों, समय चला आज की ध्यानमाला का। भगवती पराम्बा सभी को शुभ आशीष दें, शुभ आशीष दें, शुभ आशीर्वाद दें। ऐसी शुभकामनाओं के साथ आइए जुड़े माँ भगवती से।
ॐ सिन्दूरारुणं विग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरा स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी बापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, प्रांबा महाशक्ति का आशीर्वाद हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाएं। हमारे बहुत साधक आए दिन हमसे व्यक्तिगत रूप में मिलना चाहते हैं, तो व्यक्तिगत रूप से मिलने का कार्यक्रम बहुत शीघ्र करीब करीब हमने बना दिया है, क्योंकि थोड़ा इंद्राक्षी धाम में थोड़ा विधि चल रहे हैं, इसलिए व्यक्तिगत रूप से भी मिल पाना नहीं सबसे हो पा रहा था। तो करीब करीब सभी के लिए ये हम बात बता देते हैं, क्योंकि बहुत वेटिंग में लोग हैं और जो कॉल अपॉइंटमेंट के माध्यम से हमसे जुड़ना चाहते हैं, कॉल परामर्श के माध्यम से, तो वो वो तो हमने ओपन किया हुआ है। और इसी के साथ साथ जो पिछले महीने की वैदिक जन्म पत्रिकाएँ हमारे यहाँ बनने के लिए आई थी, वो करीब करीब सबकी भेज दी गई हैं, और जो इस महीने की हैं, मिड की हैं, तो वो भी सारी की सारी हम शीघ्र भेजने का प्रयास करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
ज़िंदगी के इस प्रवाह में तमाम लोग डिप्रेशन के इस हालात से गुजर रहे हैं। सफलता असफलता अपनी जगह की बात है, लेकिन पता नहीं किन कितने सारे लोगों को इन्होंने डिप्रेशन से उबारा है, नया मोटिवेशन दिया है काम का। इनका जो एक अनुभव था कि एक मेरी बातें इनसे लगातार कभी कभार हो जाया करती हैं। एक दिन मेरी बात हो रही थी, अचानक इन्होंने प्रश्न किया कि क्या आपके यहाँ कौवे आ रहे हैं? मैं बहुत तेज चौंका। करीब चार पाँच दिनों से कौवों का झुंड मेरे घर पे मंडरा था। मैं यही सोचने परेशान था, ये शुभ है अशुभ है, क्या चीज़ है। तो मैं इनसे मैंने प्रश्न किया कि क्या मैंने आपको बताया कि मेरे घर में कौवे आ रहे हैं? कहने नहीं, मुझको दिखाई पड़ रहा है। तो कुछ तो अलौकिक है इनमें। दूसरा क्या है जो इनका उद्देश्य है, जब महाकुंभ में आए थे, मेरी इनसे वार्ता हुई, तो मैंने इनका उद्देश्य जानना चाहा कि किस उद्देश्य के लिए आप काम कर रहे हैं। तो जो उद्देश्य उन्होंने मुझको बताया, मैं मन से इनके उद्देश्य के साथ जुड़ गया। इनके साथ तो जुड़ा था ही, अब इनके उद्देश्य के साथ भी हूँ मैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।